हलो पiddern तो आज अक्रेक्टिकल करने वाले हैं इलेक्त्रिकल वाइबरेटर की हेलप से अन्नोन कैपस्टी के कंदेनसर की कैपस्टि फ़ाइनाट करेंगे को यह हमारा एलेक्टिकल वाइबरटर है यह एक सिंपल सर्कृट ही जिए देखे रिए ने इसको डारेक्ट सप्लाइज दे लिए थीक है यह हमारी एक सोलोनाइड है सोलोनाइड आप जानते हैं कि जब इसमें करंट हम फुलो गरते हैं सो यह इट भी हैवलाईगा मागनेट तो यह solonide है इसमें जो है insulator पे बहुत सारे wire wide किये गए हैं यह हमारा एक steel wire है okay steel wire आप जानते हैं कि एक ferromagnetic material होता है जब किसी magnetic field में इसको place किया जाता है तो यह temporary magnet की तरह भी अब करता है यह हमारा एक permanent magnet है ठीक है तो इसकी fixed polarity होगी north and south और यह हमारे भी एक connecting terminals हैं ओके सो यह जब हम इसमें current flow करेंगे तो यह एक magnetic field produce करेगा ओके सो इस magnetic field के जब में place किया गया है यह हमारा magnetic steel wire तो यह magnetize हो जाएगा और जब यह magnetize हो जाएगा तो इसकी क्योंकि एक polarity होगी तो इस wire की भी होगी और यह permanent magnet है तो यह और इसमें हम AC flow करेंगे तो इसकी polarity change होती रहेगी instantly और इसकी polarity fix रहेगी तो जब